हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रेंड्स पुलाव की रेसिपी, वो भी मट्ठे के पनीर से। तो देखने में एकदम खिला खिला और बहुत ही स्वादिष्ट। तो इसके लिए हमने कढ़ाई गरम कर लिया है। इसी में हमने फ्रेंड्स घी बनाया था। तो एक तरफ हमने सोयाबीन भिगो के रख दिया था, ये लगभग 50 ग्राम है। तो इसी कढ़ाई में हम इसे भून लेते हैं लाल होने तक। इसमें फ्रेंड्स आधा चम्मच के लगभग घी था। तो देखिए अब कितने अच्छे से लाल हो चुका है, भून चुका है। तो अब हम एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। इसी कढ़ाई में हम अपना जो पुलाव है ना, वो भी बनाएंगे। बहुत ही लजीज और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो इसमें हम सरसों का तेल डाल देते हैं फ्रेंड्स, ये लगभग दो से ढाई चम्मच है। तो सबसे पहले हम इसमें आलू भी फ्राई कर लेते हैं। इसमें हमने दो आलू को मीडियम आकार के लिए हैं। तो हमने ढक के पकाया। अब हम चेक कर लेते हैं आलू को। तो देखिए आलू कितने अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसने भी अपना कलर चेंज कर दिया है। तो अब हम इसे भी निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड है, आप जितनी भी सब्जियां इसमें ऐड करना चाहे आप कर सकते हो। बहुत ही यम्मी लगती है फ्रेंड्स खाने में। तो इसी तरीके से हम सारे आलू को निकाल लेते हैं। तो हमें फ्रेंड्स तेल ज़्यादा लग रहा था तो हमने दो से ढाई चम्मच के लगभग हमने निकाल लिया है तेल। तो इसी में हम एक चौथाई चम्मच जीरा डाल देते हैं और दो मीडियम आकार के प्याज हमने कट कर लिए थे मोटे मोटे आकार में, उसे भी हम डाल के फ्राई कर लेते हैं। <clears throat> तो देखिए इस स्टेज पे जो कढ़ी पत्ते के जो पत्ते होते हैं ना, उसे भी हम डाल दिए हैं, लगभग छः से सात पत्ते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा प्याज फ्राई हो चुका है। इसे फ्राई होने में लगभग एक से दो मिनट लगा है। इसी स्टेज पे हम टमाटर लिए थे दो, उसे भी मोटे-मोटे आकार में कट कर लिए थे। अब उसे भी डाल के हम धीमी आंच पे हम भून लेते हैं। इसी स्टेज पे हमें थोड़े से सूखे मसाले भी डालने हैं। तो एक चम्मच हमने गरम मसाला डाला है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। इसके विपरांत अब हम और कोई भी मसाले इसमें ऐड नहीं करेंगे। बस इतने ही दो से तीन मसालों से हम अपनी जो पुलाव है ना, बहुत ही यम्मी बनाने वाले हैं। तो देखिए इसका कलर कितना अच्छा आने लगा है मसालों का। इसे अब हम पकने देते हैं दो मिनट के लिए। तो एक तरफ देखिए फ्रेंड्स, हमने जो पनीर है ना मट्ठे का, उसे हमने छन्नी से छान दिया है। देखो इसका पानी आप पेड़ों में भी यूज कर सकते हो। तो देखिए अब हमारा मसाला भी कितने अच्छे से पक चुका है। अब जो पनीर है मट्ठे वाला उसे भी हम डाल के कलची से कट कर लेते हैं। जितना बड़ा आपको पीस चाहिए आप उतना बड़ा छोटा कर सकते हो। तो अब हम इसी तरीके से चलाते हुए जो पनीर है उसे भी मिक्स कर लेते हैं। और खाने में फ्रेंड्स बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बना है। कोई भी नहीं कहेगा कि ये मट्ठे का पनीर है। इसी स्टेज पे जो आलू है उसे भी हम डाल के भून लेते हैं। मसालों से बिल्कुल अच्छे से हमें कोट करना है।
अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आप लोगों तक हमारी इसी तरीके से न्यू न्यू रेसिपी पहुंचती रहेंगी। और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे अब हम दो मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। तो एक तरफ हमने फ्रेंड्स एक कटोरी बासमती राइस ले लिया है, तो उसे अब हम धुल लेते हैं दो से तीन पानी से। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा चावल धुल चुका है। अब हम अपना जो मसाला है वो चेक कर लेते हैं। तो देखिए फाइनली कितने अच्छे से यह भुन चुका है। इसका जो खुशबू है ना फ्रेंड्स वो भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो इस तरीके से पनीर और जो पुलाव है ना आप भी ज़रूर बनाइएगा। तो इसी स्टेज पे हमने जो चावल धुल के रखे थे उसे भी डाल के हम मसालों से बिल्कुल अच्छे से कोट कर लेते हैं। और इसी स्टेज पे जो हमने सोयाबीन को भिगो के रखे थे उसे भी हम डालेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से एकदम खिला खिला लग रहा है देखने में। तो अब हम सोयाबीन को भी डाल लेते हैं और अच्छे से मसालों से मिलाते हुए इसे कलची से हम कोट कर लेते हैं। इसे फ्रेंड्स जब हम चावल डालेंगे तो उसके बाद दो मिनट के लिए हमें ढक के पकाना है, तो हमारे चावल बहुत अच्छे बनेंगे। तो दो मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा बना हुआ है, एकदम खिला खिला। तो इसी स्टेज पे हम दो चम्मच नारियल का जो बुरादा होता है उसे डाल देते हैं, तो इससे और भी टेस्टी हमारा पुलाव बनेगा। और एक चम्मच हमने लगभग लाल कश्मीरी लालमीर्च पाउडर डाला है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए हम मिक्स कर लेते हैं। इसी स्टेज पे अपने ग्रेवी के अकॉर्डिंग आप पानी भी डाल दीजिएगा। एक तरफ हमने गरम होने के लिए पानी रख दिया था। तो देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया हुआ है। अब हम इसमें लगभग डेढ़ से दो गिलास पानी ऐड करेंगे। तो मसालों की जो तरी है ना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी आती है और बिल्कुल खिले खिले अपने जो पुलाव है ना वो बनेंगे। तो देखिए अब हमने फाइनली पानी डाल दिया है। अब इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे हम पकाएंगे। तो देखिए पाँच मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं कितना अच्छा हमारा पुलाव बनके तैयार है। बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है, एकदम खिला खिला है। तो देखिए इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो अब हम इसमें फाइनली इस पे और टेस्टी बनने के लिए इस पे हम थोड़ा सा घी डालेंगे।
तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में, उतना ही टेस्टी फ्रेंड्स खाने में भी बना था। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। अब हम इस पे लगभग एक से डेढ़ चम्मच देसी गाय का घी डाल देते हैं और घी को बिल्कुल अच्छे से हम कलची से मिला लेते हैं कि सारे पुलाव में मिक्स हो जाए। अब हम एक कटोरी में सर्व कर लेते हैं हरे मिर्च के साथ। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, फिर मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.